असलाम वालेकुम नमस्कार सातियों आप सभी का स्वागत है हमारे और आपके यूट्यूब चैनल पर चोद्री डेरी चोद्री डेरी स्याना बुलंसहर यूपी ये डेरी हमने शुरू करें थी संदवयार सोलाम है उस टाइम हमारे पास दो वहसे थी आज लगबग हमारे पास पचास वहस चार गाए हैं और उनके बच्चे हैं आईए हम आपको दिखाते हैं अपना डेरी फार्म अ हुआ है कैने के भाईयोग कर सुक्रैब करना चाहता है दो अछ और ऑच्छा नफाह होता है जब नफाह होता है और चोने बिखेंश बड़ी भैस अच्छी दूर्ट वाली ले जो इसे दूरे पर जालत दूद देती हो वो भैस लेंगी तो जालत दूद देंगी क्लाइन अफ़ा होगा यह हमार डेरी में लगभग 50 बैसे हैं सब बैसे 15 लीटर तक 15 लीटर की या 15 लीटर से उपर गी है हम आपको सभी को एक-एक भैस करके दिखाएंगे अगली वीडियो में एक-एक भैस की वीडियो बिलाकर दिखाएंगे यह वैसे जो है 15 लीटर दूद दे रही है जी है यह यह हम मैस कहा से लाते हैं वो सब बताएंगे यह रातव जिरता है यह आपर पाने का है कि अधर तो रहते हैं हमारी सब भैसे दूद वादे जो दूद देती हैं और दूसे पोर्शन में दूसरी साइड जो रखते हैं हम अपने फार्म में 10 भैस ग्यावन रखते हैं जो आठ महिने की नो महिने की ग्यावन रहती है वो अपने फार्म की पहली भैस दूद दे भी होती हैं यह वह दे हमारी ग्यावन है जो की आठ महिने की कोई नो महिने की है अब इनका ब्यावन चालों हो जाएगा कि वो फार्म जभी कामया भता सकता है जिसकी भैस दुआरे भ्यावन यह यह दर ग्यावन है यह सब बहते हमारी ग्यावन खनी है जो अभ्यानी स्टार्टे होंगी यह इधर बच्चे हैं इन जो कि जिनका दूर्ष छुट चुका है बड़े हो रहे हैं दोगा इधर है और यह खाली जमीन यहां सामके टाइम बनती है यहां पर भुसका स्टोक होता है जो कि हमने इस सीजन में छेतो कुंतल स्टोक करा है वो टाइम टू टाइम मगाते रहते हैं यह मसीन लगी विए चारे काटने के लिए चारा कटावा है और यहां चोटे बच्चे रहते हैं पूरा सिस्टम दिखाए जाए तो कुछ ऐसे दीखता है काम बहुत फार्म करना चाहिए काम बहुत अच्छा प्रोफिटेविल है लेकिन महनत भी इतनी है और यह सब को पता है जिस काम में महनत होती है उसमें नफा भी होता है और आद देने वाली वहते हैं वेस्टन नहा रही है डेली नहाती है